नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल techjaytips में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए भारत के खनिज संसाधन से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो सभी मैं लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले परीक्षा, चाहे वो कोल इंडिया लिमिटेड का हो या फिर आपके कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, तो वो सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों एनसीएल का जो फॉर्म निकला हुआ है उसका तैयारी के लिए भी ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बिना समय गंवाए हुए चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि भारत में खनिजों के सर्वेक्षण एवं अन्वेषण के कार्य मुख्यतः कौन करते हैं? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों geological survey of India. Next भारतीय खान ब्यूरो, ONGC मतलब oil and natural gas corporation, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम मतलब NMDC, और जितने विभिन्न राज्यों के खदान एवं भूविज्ञान विभाग होते हैं वो सभी मिलकर करते हैं। अब जैसे कि खनिजों के सर्वेक्षण एवं अन्वेषण का कार्य इसलिए जरूरी है, जैसे किस क्षेत्र में कोयला है, किस क्षेत्र में क्या खनिज पदार्थ है, ये सभी पता करना, ये सभी डिपार्टमेंट, ये जो जैसे GSI हो गए हैं, ये सब का काम होता है। अगला है कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ है। दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत सारी परीक्षाओं में आया हुआ है, इसलिए इस तरह के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए आप पूरा वीडियो पे बने रहें। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों कोलकाता में, और कोलकाता जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी भी है। अगला है कि भारतीय खान ब्यूरो का मुख्यालय हेड ऑफिस कहाँ है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों नागपुर में, और नागपुर दोस्तों महाराष्ट्र में स्थित है। और महाराष्ट्र में दोस्तों WCL मतलब वेस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड जो है वो कोयला निकालने का काम करती है। अगला है कि तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग मतलब कि ONGC oil and natural gas corporation का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों देहरादून में स्थित है। उत्तराखंड राज्य में देहरादून स्थित है, क्योंकि देहरादून जो है वो उत्तराखंड की राजधानी है। अगला है कि खनिज अन्वेषण निगम लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों इसका भी मुख्यालय जो है वो नागपुर में स्थित है। अगला है कि राष्ट्रीय खनिज विकास निगम मतलब जो NMDC है, नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, इसका मुख्यालय हेड ऑफिस कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों हैदराबाद में स्थित है, और हैदराबाद जो है वो तेलंगाना की राजधानी है। अगला है कि धारवाड़ क्षेत्र जो है वो किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों धात्विक खनिजों के लिए, मतलब जितने मेटल निकालने, मेटल से रिलेटेड जो खनिज होते हैं वो सब के लिए बहुत फेमस है। अगला है कि भारत में शीर्ष पाँच खनिज उत्पादक राज्य कौन से हैं? ठीक है, तो इसका सही उत्तर है दोस्तों उड़ीसा, नेक्स्ट राजस्थान, फिर है आंध्र प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़ और झारखंड। ये सभी जो हैं वो शीर्ष पांच उत्पादक राज्यों में आते हैं। यहाँ पे खनिज शामिल किया गया, मतलब यहाँ पे जितने भी खनिज है सबको मिलाकर ये रैंकिंग बनाई गई है। तो इसका सही उत्तर ने, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि अपरिष्कृत पेट्रोलियम, मतलब जो साफ किया हुआ पेट्रोलियम नहीं होता है, सिंपल भाषा में बोला जाए तो क्रूड ऑयल जो कि पत्थरों से प्राप्त किया जाता है, तो किस प्रकार के पत्थरों से प्राप्त किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों टर्शियरी युग के अवसादी सेलों से पाया जाता है। और दोस्तों कोयला जो है वो किस तरह के पदार्थ पत्थरों से निकाला जाता है? तो इसका भी सही उत्तर है अवसादी सेल। ठीक है, अगला है कि विभिन्न पदार्थ जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं क्या कहलाते हैं? तो प्रकृति से प्राप्त होने वाले कोई भी पदार्थ को हम लोग प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों ग्यारह नंबर में कि सबसे पुराना प्राकृतिक संसाधन जिससे कि बिजली उत्पादन किया जाता है वह कौन है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों कोयला। और कोयला जो है वो मुख्य संसाधनों में भी आता है बिजली उत्पादन करने का, क्योंकि भारत में जो है वो कोयला से ही सबसे ज़्यादा तापीय विद्युत का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट है कि कोयले से कौन कौन से पदार्थ उत्पाद प्राप्त होते हैं? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों कोलतार, कोल गैस, ये सभी प्राप्त होते हैं। और अभी वर्तमान में सरकार ने जो है वो कोल बेड मीथेन को भी निकालने का कोल इंडिया लिमिटेड को ऑर्डर दे दिया है। और कोल इंडिया लिमिटेड ने जो है वो हाल ही में बीसीसीएल और ईसीएल की खदानों से कोल बेड मीथेन को प्राप्त करने के लिए टेंडर भी निकाल दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मृत वनस्पति के कार्बनीकरण से क्या बनता है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों कोयला। कोयला बनने का जो प्रोसेस होता है ना दोस्तों, उसी को हम लोग कार्बनीकरण कहते हैं। अगला है कि कोल तार से कौन सी उत्पाद प्राप्त की जाती है? तो कोल तार से जो है वो नेफ्थलीन की गोलियां जो कि सफ़ेद रंग की होती है, आप लोग देखे भी होंगे, वो प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट है कि पेट्रोलियम से कौन कौन से पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं? तो देखिए पेट्रोलियम से जो है वो पैराफिन मोम, स्नेहक तेल, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, ये सभी चीज़ प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि सिंगरेनी कोलियरीज कंपनी लिमिटेड कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों तेलंगाना राज्य में स्थित है। दोस्तों सिंगरेनी कोलियरीज कंपनी लिमिटेड जो है वो कोल इंडिया लिमिटेड के अंतर्गत नहीं आती है, ये जो है उसमें 51% शेयर जो है वो आंध्र प्रदेश सॉरी तेलंगाना गवर्नमेंट की है और बाकी के जो 49% है वो डायरेक्ट भारत सरकार के पास इसका शेयर है। और सिंगरेनी कोलियरी कंपनी लिमिटेड जो है वो लास्ट ईयर जो है वो सबसे ज़्यादा लगभग एक लाख रुपया से भी ज़्यादा बोनस जो दुर्गा पूजा में बोनस मिलता है वो दी थी, इसलिए जो है ये बहुत चर्चा में आई थी पिछले वर्ष। नेक्स्ट है कि किस वर्ष भारत में नवरत्न श्रेणी की शुरुआत की गई थी? तो दोस्तों नवरत्न श्रेणी की शुरुआत जो है वो उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट है कि किस पुस्तक में वाणिज्यवाद शब्द का प्रयोग किया गया था? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों वाणिज्यवाद जो शब्द है, ठीक है, इसका प्रयोग किया गया था the wealth of nations book में। और दोस्तों wealth the wealth of nations पुस्तक जो है वो किन्होंने लिखा है? तो इसका भी जवाब आप लोगों को याद रखना है एडम स्मिथ ने। तो आप देख सकते हैं कि मैं जितने भी क्वेश्चन लेकर आया हूँ ये सभी सिलेक्टेड है और बहुत इंपॉर्टेंट है।
अगला है कि व्यवस्थित ढंग से तेल का उत्पादन ONGC की स्थापना के बाद प्रारंभ हुआ। ONGC की स्थापना जो है वो कब हुई थी, किस वर्ष हुई थी, ये आपको याद रखना है। तो इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ छप्पन। ठीक है, अगला है कि भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल का उत्पादन कहाँ से प्रारंभ किया गया? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों डिगबोई असम से। और यहाँ पे जो है ऑयल इंडिया लिमिटेड कोयला निकालने का काम करती है। अगला है कि मुंबई हाई, जिसे बॉम्बे हाई के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ पे मतलब समुद्र से तेल का उत्पादन किया जाता है। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों उन्नीस सौ तिहत्तर में। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि बॉम्बे हाई जो है वो किस सागर में स्थित है, तो इसका सही उत्तर है दोस्तों अरब सागर में स्थित है। नेक्स्ट है कि विश्व में लौह अयस्क के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, मतलब आयरन ओर के प्रोडक्शन में, तो इसका सही उत्तर है दोस्तों चौथा। ठीक है, और दोस्तों भारत जो है वो आयरन ओर जो है वो जापान जैसे देशों को निर्यात एक्सपोर्ट भी करता है। अगला है कि विश्व में लौह अयस्क के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों चीन। दोस्तों चीन जो है वो कोयले के उत्पादन में भी प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट है कि कुल संचित भंडार की दृष्टि से लौह अयस्क में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो लौह अयस्क के अगर संचित भंडार की बात की जाए तो उसमें जो है वो भारत प्रथम नंबर पे आता है। नेक्स्ट है कि भारत में लौह अयस्क के उत्पादन में पहले, दूसरे तथा तीसरे स्थान पर कौन से राज्य आते हैं? तो पहले स्थान पर है कर्नाटक, दूसरे स्थान पर है छत्तीसगढ़ और थर्ड नंबर पे है ओडिशा। 26 नंबर में बोला जा रहा है कि भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक मैंगनीज का उत्पादन करता है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ओडिशा, लगभग कुल उत्पादन का चौंतीस प्रतिशत। नेक्स्ट है कि भारत में कोयले के उत्पादन में प्रथम तीन राज्य कौन से हैं? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों झारखंड चालीस प्रतिशत, नेक्स्ट छत्तीसगढ़, अब उड़ीसा। अब मैं आप मैं इसको जो है इस क्वेश्चन में और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताना चाहता हूँ कि झारखंड में जो है वो कोयला निकालती है BCCL, ECL और CCL। Next Chhattisgarh में जो कोयला निकालती है वो मुख्यतः निकालती है SECL company, ठीक है, साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड। और उड़ीसा में जो कोयला निकालती है दोस्तों वो निकालती है MCL Mahanadi coalfields limited. और SECL और जो MCL है दोस्तों वो डेढ़ सौ मिलियन मीट्रिक टन जो है वो कोयले का उत्पादन करने वाली कंपनियां हैं, मतलब बहुत बड़ी कंपनियां हैं जो बहुत अधिक कोयले का उत्पादन करती है। कोल इंडिया में सबसे ज़्यादा में अभी जो है वर्तमान में SECL ही है। नेक्स्ट है कि सबसे उत्तम श्रेणी का कोयला कौन सा है? तो सबसे उत्तम श्रेणी का जो कोयला होता है उसे हम लोग एंथ्रासाइट कहते हैं, ठीक है। एंथ्रासाइट जो होती है वो सबसे अधिक मतलब कठोर और सबसे अधिक चमकीली कोयली होती है, और ठीक है। अगला है कि भूरा कोयला किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भूरा कोयला जो है वो लिग्नाइट को कहा जाता है। और लिग्नाइट, नेवली लिग्नाइट का जो है वो बहुत ही ज़्यादा लिग्नाइट कोयले का उत्पादन करने वाला जगह है, नेवली लिग्नाइट कॉरपोरेशन NLC।
जो कि दोस्तों तमिलनाडु में स्थित है। अगला है कि उद्योग की रोटी एवं काला सोना के नाम से किसे जाना जाता है? तो उद्योग की रोटी और काला सोना के नाम से कोयले को जाना जाता है। भारत में तांबे के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो तांबे के उत्पादन में पहले नंबर पर आता है दोस्तों मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश से कोयला कौन सी कंपनी निकालती है? तो ये भी आपको याद रखना है, मध्य प्रदेश से कोयला जो है वो N N C L Northern Coalfield Limited निकालती है। और जो बॉर्डर वाले एरिया है वहाँ से ए सी सी एल कोयला निकालती है। अगला है कि राजस्थान का जवार खान किस लिए प्रसिद्ध है? तो राजस्थान का जो जवार खान है दोस्तों वो जस्ते के साथ साथ तांबा का उत्पादन दोनों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और जवार खान जो है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है दोस्तों। दोस्तों आपको एक पॉइंट ये भी याद रखना है कि एनसीएल जो है वो यूपी और एमपी दोनों जगह से कोयला निकालती है। मतलब कि एमपी के मुख्यतः सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट से और यूपी के मुख्यतः सोनभद्र जिले से कोयला निकालती है। अगला है कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक तांबे का भंडार है? तो तांबे की भंडार की बात की जाए तो सबसे अधिक तांबे का भंडार है राजस्थान में। अगला है कि भारत में बॉक्साइट का उत्पादन सर्वाधिक सबसे अधिक कहाँ होता है? तो दोस्तों भारत में बॉक्साइट, बॉक्साइट से क्या बनता है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे आप कमेंट करिएगा, आप में से किसी एक कमेंट को मैं पिक करूंगा और उसको नेक्स्ट वीडियो में मैं नाम लूंगा। इसका सही उत्तर है दोस्तों बॉक्साइट का उत्पादन होता है सबसे अधिक उड़ीसा में, जिसका परसेंटेज है 42% कुल प्रतिशत का। अगला है कि वर्तमान में भारत के किस राज्य में सबसे अधिक अभ्रक का उत्पादन होता है? तो अभ्रक, अभ्रक का उत्पादन सबसे अधिक होता है आंध्र प्रदेश में 72%। अगला है कि देश के किस राज्य में सबसे अधिक सोने का उत्पादन वर्तमान समय में होता है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों कर्नाटक राज्य में कुल उत्पादन का, भारत के कुल उत्पादन का लगभग अंठानबे प्रतिशत, मतलब इसमें एकाधिकार समझिए आप कर्नाटक का ही है। नेक्स्ट है कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक यूरेनियम का उत्पादन होता है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों झारखंड राज्य में सबसे अधिक यूरेनियम का उत्पादन होता है। और यूरेनियम के लिए कौन सा खान प्रसिद्ध है? तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देखेंगे कि जादूगोड़ा किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों यूरेनियम खान की। दोस्तों यूरेनियम कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो है वो यहाँ से यूरेनियम निकालने का काम करती है जो। और दोस्तों यहाँ पे अभी हाल फिलहाल में यूरेनियम कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया में वैकेंसी भी निकली हुई है, उसके डिटेल आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी देख सकते हैं। मैंने वहाँ पे इसका एडवर्टाइजमेंट को शेयर किया हुआ है, तो आप हमारे चैनल जो है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही मैंने आप लोगों की सुविधा के देखते हुए जो है वो एक टेलीग्राम का ग्रुप भी बना दिया है, तो आप हमारे ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि भारत में सबसे अधिक मैग्नेटाइट का भंडार किस राज्य में है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों उत्तराखंड में है 68% मैग्नेटाइट। नेक्स्ट है कि चांदी के उत्पादन में कौन सा राज्य जो है वो प्रथम स्थान पर है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों राजस्थान जो है वो प्रथम स्थान पर है। दोस्तों चांदी का जो है वो उत्पादन जो है वो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो है वो नामक कंपनी भी करती है। नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे बड़ा थोरियम निर्माता देश कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों भारत। है कि विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों केरल राज्य में स्थित है।
अगला है कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक लिग्नाइट का भंडार है? तो लिग्नाइट कोयले का सबसे अधिक भंडार जो है वो तमिलनाडु राज्य में है और यहीं से एनएलसी कोयला निकालती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में टीन का उत्पादन होता है? तो भारत के टीन में टीन का उत्पादन जो है वो छत्तीसगढ़ राज्य में होता है और छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है। अगला है कि देश का सर्वप्रथम लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? ठीक है, तो इसका सही उत्तर है दोस्तों बराकर नदी के किनारे कुल्टी में अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में बंगाल आयरन वर्क्स कंपनी के नाम से किया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों कि देश के सबसे बड़े पैमाने का लौह इस्पात का कारखाना कहाँ और कब स्थापित किया गया था? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों 1907 ईस्वी में सांची नामक स्थान में जमशेद जी नौसरवार जी टाटा के द्वारा किया गया था, जिसका वर्तमान में आप लोग जो है वो टिस्को के नाम से यह फेमस है। अगला है दोस्तों कि भिलाई इस्पात संयंत्र जो है वो किसकी सहायता से और कब बनाया गया था? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों पूर्व सोवियत संघ की सहायता से, मतलब रूस की सहायता से भिलाई छत्तीसगढ़ में बनाया गया था। ठीक है, उस समय जो था वो मध्य प्रदेश था। नहीं तो किस वर्ष यहाँ से उत्पादन प्रारंभ हुआ तो ये भी आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में 1959 ईस्वी से यहाँ से उत्पादन प्रारंभ हो गया था। अगला है कि हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड राउरकेला में जो स्थित है उसकी स्थापना किसकी सहायता से और कब की गई थी? तो राउरकेला वाला जो प्लांट है दोस्तों उसकी स्थापना में जर्मनी ने सहयोग किया था, पश्चिमी जर्मनी ने सहयोग किया था और यहाँ से उत्पादन जो है वो उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में शुरू हुआ था। अगला है दोस्तों कि हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड दुर्गापुर की स्थापना किसकी सहायता से और कब की गई थी? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ब्रिटेन की सहायता से उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में की गई थी और उन्नीस सौ बासठ से उत्पादन यहाँ पे प्रारंभ हो गया था। तो आप देख सकते हैं कि मैंने अभी तक दुर्गापुर, राउरकेला और भिलाई तीनों के बारे में बता दिया है। अगला है कि बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना कब और किसकी सहायता से की गई थी? तो जब बोकारो स्टील प्लांट बना था दोस्तों उस समय वो एशिया की सबसे बड़ी स्टील प्लांट थी और इसकी स्थापना में पूर्व सोवियत संघ मतलब रूस ने सहायता की थी और कब की थी? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। अगला है कि steel authority of India limited मतलब कि सेल की स्थापना कब की गई थी? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों 24 जनवरी 1973 में। और ये सभी के सभी पावर जो प्लांट है स्टील प्लांट वो सभी को इसके अंतर्गत ला दिया गया था, steel authority of India SAIL के अंतर्गत। कब लाया गया था दोस्तों? तो ये भी आपको डेट याद रखना है, 24 जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को। अगला है कि सेल के अंतर्गत कौन कौन से कारखाने आते हैं? तो भिलाई के कारखाना आता है, दुर्गापुर का आता है, बोकारो का आता है, राउरकेला का आता है, बर्नपुर जो कि वेस्ट बंगाल में ही है, सेलम का जो प्लांट है वो भी आता है और विश्वेश्वरैया लौह इस्पात कारखाना जो है दोस्तों साउथ इंडिया में है वो भी आता है सेल के अंतर्गत। अगला है कि स्पंज आयरन के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो स्पंज आयरन के उत्पादन में भारत जो है दोस्तों वो प्रथम स्थान पर आता है। अगला है कि भारत का पहला तटवर्ती कारखाना कहाँ स्थित है?
अब तटवर्ती का बात बोला जाए तो मतलब कि समुद्र के किनारे कौन सा कारखाना स्थित है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश में। दोस्तों आप वीडियो पे पूरा बने रहें, आपको सभी क्वेश्चंस जो है वो इंपॉर्टेंट ही है। आप इस वीडियो को बहुत ही अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा सभी क्वेश्चंस को, क्योंकि ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है कि भारत का पहला एल्युमिनियम का कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में पश्चिम बंगाल के आसनसोल के निकट जेके नगर में, ठीक है, वहाँ पे एल्युमिनियम का प्रथम कारखाना स्थापित किया गया था। अगला है कि हिंडाल्को की स्थापना कहाँ की गई थी? तो मध्य प्रदेश के कोरबा नामक स्थान पर वर्तमान में छत्तीसगढ़ में स्थित है, वहाँ पे स्थापना की गई थी हिंडाल्को का। और हिंडाल्को का प्लांट जो है वो विदेशों में भी है, भारत में रेणुकूट नामक जगह पे है स्थापित। तो दोस्तों ये थी 56 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप सोच नहीं सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये सभी जो है मेरा मेहनत पसंद आता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, हमारे मेहनत को सफल करने के लिए अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करिए। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।